हेलो फ्रेंड्स, मैं rekha sharma channel lifewithrekhasharma में आप सबका स्वागत करती हूँ। होप आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छा वाला टाइम स्पेंड कर रहे होंगे दोस्तों। और कैसे हो दोस्तों? नवरात्रे चल रहे हैं, नवरात्रों की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। फ्रेंड्स, मैं आज आपको कोई ज़रूरी टिप्स बताने जा रही हूँ जो मुझे मालूम है और आप भी उस उन्हें अपना कर अपनी लाइफ को इजी कर सकते हो। हेलो फ्रेंड्स, गर्मी में स्मेल हर जगह रहती है, तो स्मेल को दूर करने के लिए और अच्छी खुशबू लाने के लिए हम ऐसा क्या करें? तो इसके लिए देखिए, ये कपड़ों को धोने के लिए, कपड़ों में खुशबू लाने के लिए होता है ये कंफर्ट। तो इसको आपने यूज़ करना है। यहाँ पे मैंने स्प्रे बॉटल ले ली है और उसमें मैंने भर दिया है पानी। ये आधा लीटर की स्प्रे बॉटल है और मैंने इसमें पूरा एक ढक्कन डाल दिया है कंफर्ट का। तो आपने ऐसे ही करना है। और स्प्रे बॉटल में मैंने डालकर इसको अच्छी तरह कर दिया शेक, और शेक करके अब आपकी ये स्प्रे बॉटल हो गई तैयार। और जहाँ पे भी आपको लगे कि स्मेल है वहाँ पर इस स्प्रे बॉटल से स्प्रे कर दीजिए और खुशबू ही खुशबू आएगी। फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैंने यहाँ लिक्विड बनाया है पौधों के लिए। आप भी ऐसा लिक्विड बनाकर अपने पौधों को पूरा पोषण दे सकते हो। मैंने यहाँ पर छिलके डाले हुए हैं संतरे के, केले के, और आप इसमें ऐड कर सकते हो प्याज के और आलू के छिलके। इन चारों तरह के छिलकों को आप एक बड़ी बाल्टी में पानी भर लीजिए और उसको छिलकों को इसमें डाल दीजिए। इससे आपके इसको आपने 24 घंटे से 48 घंटे तक ऐसे रखना है और जब ये तैयार हो जाए तो इसमें आपने ऐड कर देना है डबल पानी। डबल पानी ऐड करके ये आपके पौधों के लिए बहुत अच्छा लिक्विड बन जाएगा और आपके पौधे लहराएँगे इस लिक्विड से।
फ्रेंड्स, देखिए कितना अच्छा लिक्विड फर्टिलाइज़र बन गया है और देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। आप किसी भी तरह के छिलके ऐसे ही एक बाल्टी पूरी भरिए और उसमें डाल दीजिए 24 घंटे के लिए, फिर आप उसको छान के अपने पौधों को दे दीजिए। देखिए आपके पौधे इतने हेल्दी हो जाएँगे, इतने अच्छे हो जाएँगे, आप सोचते रह जाएँगे ऐसा मैंने इनको क्या दे दिया कि ये इतने अच्छे हो गए। तो थोड़ी मेहनत ज़रूर है, पर जब आप इस तरह के फर्टिलाइज़र लिक्विड दोगे और हैंगिंग प्लांट्स के लिए तो ये इतने अच्छे लिक्विड फर्टिलाइज़र है जो बहुत अच्छा रहेगा हैंगिंग प्लांट के लिए। हैंगिंग प्लांट को हम वैसा फर्टिलाइज़र नहीं दे सकते, तो लिक्विड फर्टिलाइज़र हैंगिंग प्लांट के लिए सबसे अच्छा है। आप आराम से दे सकते हो लिक्विड फर्टिलाइज़र और बार बार आप हैंगिंग प्लांट्स को उतार के फर्टिलाइज़र नहीं दे सकते, तो ऐसा लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाइए और अपने हैंगिंग प्लांट्स को हेल्दी बनाइए। जब भी आप ये लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाएं तो आपने 20 लीटर की बाल्टी लेनी है और उसको पूरा भर लेना है और उसमें कम से कम आपने 250 ग्राम छिलके डालने हैं। छिलके डालकर आपने 24 घंटे इसको ऐसे ही रखना है और फिर छान कर अपने Podho को डबल पानी डाल के, यानी एक बाल्टी है तो एक बाल्टी और डाल के मिक्स कर लेना है और डबल पानी करके आपने अपने Podho को देना है। और इस तरह आप लिक्विड अपने Podho को दीजिए और आपके Podho को सारा पोषण मिलेगा जो वो चाहते हैं। तो आपके पौधे हरे भरे रहेंगे और किसी तरह की कोई खाद या ऐसी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपके पौधे लहराएंगे। इसी के साथ मैं ये वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पे नए नए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाएं। इसी के साथ करती हूँ मैं bye bye and take care friend.